हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Cricket Expert में। दोस्तों, IPL 2022 अब इस समय अपने अंतिम पड़ाव की ओर बढ़ रहा है और लीग मैचेस समाप्त होने के बाद अब मुकाबला प्ले ऑफ की ओर आगे बढ़ रहा है। यहाँ पर पहला क्वालिफायर मुकाबला 24 मई को Eden garden Kolkata में आयोजित होना है और आज के इस वीडियो में हम इसी मुकाबले का प्रीव्यू करने वाले हैं। आपको बताएंगे Kolkata में स्थित ये Eden garden की पिच कैसा खेल सकती है, न सिर्फ पहले क्वालिफायर मुकाबले में जबकि eliminator मुकाबले भी यहाँ पर होने हैं, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। इसके अलावा playing11 देखेंगे, दोनों ही टीमें कौन सी playing11 के साथ जाने वाली हैं और ये मुकाबला इतना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जीतने वाली टीम को सीधे दो IPL 2022 के फाइनल का टिकट मिलना है। तो निश्चित तौर पर हम इसका प्रीव्यू करेंगे, कौन सी टीम यहाँ पर पहला फाइनलिस्ट के तौर पर आ सकती है IPL 2022 के लिए। मैच प्रीव्यू, Match Prediction करने के साथ साथ एक बेहतरीन Dream11 team आपको पिक करके बताएंगे कि जिस टीम से आप बिल्कुल फ्री में किसी भी मैच के दौरान, फैंटेसी मैच के दौरान आप इस टीम से यहाँ पर अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, वीडियो को बिना कहीं स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर ऑल वाला बटन जरूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि अगर आप क्रिकेट को पसंद करते हैं तो चैनल के माध्यम से क्रिकेट संबंधी सारी छोटी बड़ी अपडेट आपको देने के साथ साथ सभी मैच की बेस्ट playing11 Dream11 team भी बिल्कुल फ्री में आपको दी जाती है। दोस्तों, बात करें Eden garden के इस पिच की, तो आइए अभी देखते हैं इसका पूरा इंटरनेशनल टी ट्वेंटी स्टैट्स क्या बताता है। तो यहाँ पर हुए कुल मिला के 11 मुकाबलों में 5 बार पहले बैटिंग करते हुए तो 6 बार चेज करते हुए टीमें जीती हैं। पहले इनिंग का एवरेज स्कोर 155 जबकि दूसरे इनिंग का एवरेज स्कोर 136 रहता है। हाईएस्ट टोटल यहाँ पर पाकिस्तानी टीम ने बांग्लादेश के सामने 20 ओवरों में 201 किए थे 5 के नुकसान पर। तो वहीं पर लोएस्ट टोटल में बांग्लादेश की टीम न्यूजीलैंड के सामने मात्र 70 रनों पर ऑल आउट भी हो गई थी। वहीं हाईएस्ट स्कोर चेज भारतीय टीम ने वेस्टइंडीज के सामने एक सौ बासठ का किया था, जबकि लोएस्ट रन डिफेंड में भारत ने वेस्टइंडीज के सामने एक सौ छियासी रन का अपना स्कोर सक्सेसफुली डिफेंड किया था। वहीं पर दोस्तों बात करें इस वेन्यू पर अब तक हुए IPL मैचों के स्टैट्स की, तो यहाँ पर कुल मिला के 75 IPL मैचेज हो चुके हैं और यहाँ पर कुल मिला के पहले बैटिंग करते हुए 30 बार जबकि चेज करते हुए 44 बार मुकाबले जीते गए हैं। हाईएस्ट टोटल केकेआर के नाम है, जो मुंबई इंडियंस के खिलाफ यहाँ पर 232 रन किए थे 2 विकेट के नुकसान पर, जबकि लोएस्ट टोटल में यहाँ पर केकेआर के सामने आरसीबी की टीम मात्र 49 रनों पर ऑल आउट हो गई थी। पहले इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ उनसठ जबकि दूसरे इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ बावन का देखने का मिलता है। तो दोस्तों ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि यहाँ पर न्यूट्रल पिच है, अच्छी खासी यहाँ पर स्कोर बनने की उम्मीद है, लेकिन Eden garden की पिच शुरुआती समय में थोड़ा सा तेज गेंदबाजी को भी मदद मिलती है। इसके अलावा ग्राउंड काफ़ी लंबा है, स्टेडियम बड़ा है और बाउंड्रीज लंबी है, इसकी वजह से स्पिनर्स भी ट्रैप करते हैं बल्लेबाजों को। इस लिहाज से दोस्तों आइए अगर हम देखते हैं playing11 क्या रख सकती हैं दोनों टीमें, तो यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स के लिए Jos Buttler, Yashasvi Jaiswal, Sanju Samson, Devdutt Padikkal, Hetmyer, Riyan Parag, Ravichandran Ashwin, Obed McCoy, Yuzvendra Chahal, Trent Boult और प्रसिद्ध कृष्णा खेलते नजर आ सकते हैं। तो बात करें हम गुजरात टाइटंस की, तो यहाँ पर शुभमान गिल के साथ रिद्धिमान साहा, इसके बाद मैथ्यू वेड को कंटिन्यू कर सकती है या ड्रॉप भी कर सकती है टीम, इनका प्रदर्शन उतना बेहतर नहीं है। इसके बाद Hardik Pandya, David Miller, Rahul Tewatia, Rashid Khan, Alzarri Joseph, Mohammed Shami, Yash Dayal और लॉकी फर्ग्यूसन खेलते नजर आ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पर मैच प्रीव्यू की, तो निश्चित तौर पर यहाँ पर कांटे का मुकाबला होगा। दोनों ही टीमें काफ़ी शानदार सफ़र के साथ यहाँ पर आई हैं और यहाँ पर निश्चित तौर पर गुजरात टाइटंस जो बढ़िया खेलती आ रही है, लेकिन उसके पास एक्सपीरियंस की थोड़ी कमी है, जबकि राजस्थान रॉयल्स जो पहले सत्र के आईपीएल की विजेता टीम भी रह चुकी है, यहाँ पर थोड़ा सा भारी पड़ सकती है, लेकिन यहाँ पर 50-50 का मुकाबला हम देखने की उम्मीद करते हैं। साथ ही दोस्तों बताना चाहेंगे, अगर आप फैंटेसी क्रिकेट खेलते हैं तो उसके लिए हमने जो टीम रिकमेंड की है उससे पहले आपसे कहना चाहेंगे टॉस के बाद फाइनल playing11 से इस टीम को जरूर स्किप कर लेना है। फिलहाल हमारी टीम में दो विकेट कीपर बटलर और सैमसन है, जबकि चार batting option David Miller, Shubman Gill, Devdutt Padikkal और यशस्वी जायसवाल है। ऑलराउंडर के ऑप्शन में अश्विन और हार्दिक पांड्या, जबकि तीन गेंदबाजी विकल्प युजवेंद्र चहल, मोहम्मद शमी और राशिद खान है। टीम का कैप्टन हमने हार्दिक पांड्या को इस उम्मीद से बनाया है कि एक बेहतरीन बल्लेबाजी फिनिशिंग करने के साथ साथ कुछ गेंदबाजी के भी कुछ ओवर निकालेंगे और वहां से भी विकेट निकाल के हमको अच्छे पॉइंट दिलाएंगे, जबकि वाइस कैप्टन के रूप में हमने इस बार जोस बटलर को पिक किया है। आपको क्या लगता है कौन सी टीम पहला फाइनलिस्ट बनेगी IPL 2022 का? कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।